हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ब्रश्टाचार कमीशन खोरी और केंद्र की धन की बंदर बांट का खेल बना कर रख दिया SPMRM योजना को देवर पंदरवी विधान सभा के साथवे स्थत के 22 वे दिन प्रश्टकाल में केंद्र सरकाल द्वारा संचालित श्यमा प्रसाथ मुखर जी रूबरन मिशिन योजना के निर्वान कारों में हुए भारी प्रश्टाचार से सम्बन दित तारांकित प्रश्ट पूच कर भाश्पा प्रदेश उपाधियक श्यबम रानी वाडा विधायक नारायन सिंह देवल ने कहा कि मेरा तो मूल प्रशन यह था कि पुरानी डींपी आर में शामिल कारों को हटा कर उनकी स्थान पर संशोधित डींपी आर में नए काम किस की कहने से और क्यों शामिल किये गए जब कि पहली वाली DPR में जो काम थे वो योचना की मुल्य उद्देश आजीवी का विकास एवं कुरुशी आधारत कार्य थे जिसे रोगों को स्वरोजगार मिले और शेतर में कुरुशी का विकास हो लेकिन उन सभी कामों को हटा कर संशोधत DPR में केबल और केबल, बृष्टाचार, कमीशन खोरी और केंद्र सरकार के धन की बंदर बात वाले कार्य जैसे C, C. खरंजा निर्मान, स्मार्ट क्लास रूम निर्मान आदी को शामिल किया गया देवल ने बताया कि दुख की बात तो ये है कि उन कार्यों के निर्मान में भी गुनवत्ता का ध्यान नहीं रखा गया और निर्मान कार में घटी निर्मान समगरी प्रक्युक्त हुई CC सडक बनने से पहले ही उखड गई, क्लास रूम पूरा होने से पहले ही खराब होना शुरू हो गया अधिकारियों ने जालोर जले और खास कर रानिवाड़ा विदान सभा को लूट का अड़ा बना रखा है देवल ने बताया कि मैंने कई बार निर्मान कारों की जाच की मांके परन्तु सिर्फ लीपा पोती कर दी गई आज तक कोई रिपोर्ट नहीं दी गई, योजना केंद्र सरकार की है और पूरा इसके लिए 100% बजट केंद्र सरकार दे रही है केंद्र सरकार के निर्देश है कि कार ने पूरा होने के बाद बिल बाउचर का भुक्तान PFMS से किया जाए अग्रीम राशी नहीं दी जाए, इसके बावजू चुलाई 2019 से दिसंबर 2019 तक पंचाय चनाव से ठीक पहले पंचायतों को अग्रीम राशी दे कर लूट खसोट हुई ये सब जानते हैं कि पंचाय चनाव से पहले सरकार ने पंचायतों में प्रशासक नियुक्त किये थे और वो प्रशासक कौन थे ये भी सब को पता है देवल ने बताया कि कौंगरस सरकार ने केंदर की राशी को जनता के विखास के लिए दी गई थी उसके खुली लूट की आजादी दे दी योचना अंतरकत 105 करोड रुपए की राशी के काम होने थे स्टेट नोडल अकाउंट में सारे पैसे जमा होने थे 5 जुलाई से PFMS प्रक्रिया लागू होनी थी जिसमें FTO के माध्यम से काम होने के बाद बिल बाउचर फिट होते फिर संबंद ठेकेदारों खातों में राशी का बुकतान होता सारा का सारा पैसा राजो सरियक खाते में आ गया 10 जुलाई से दिसम्बर 2019 के बीच बिना PFMS लागू किये भारत सरकार के निर्देशों के विपरीत कामों की सुकृती जारी कर राशी एड़ुमांस दे दी गई जबकि पंचैर चिनाफ होने थे विधायक देवल ने बताया कि रिश्वत उकोरी के कारण गयामन विकार स्विभाग में ये नियम विरुद्ध काम हुआ राजो में खाते से पैसा FTO के माथ्यम से जाना था परन्तु जिलों के मुख्य कारेकारी अधिकारियों को इस खाते से राशी निकाल कर पंचैरतों को अग्रीम देने की अनुमती दे दी गई जिसमें मोटा कमिशन लेकर सभी ने वरश्टा चार का खेल खेला भारत सरकार से कलेक्टर का पैसा आया जिसे जिले को देना था जिले को ना देकर थोड़ी थोड़ी राशी पंचैरत समिती को दे दी मंत्री ने इसकी राजिसरी अधिकारियों की एक कमिटी बना कर जाच कराओ आप सदन में आशुवासन दो इसकी जाच होनी चाहिए और रिपोर्ट भी आनी चाहिए देवल ने कहा कि अगर अभी निश्पाक्ष जाच नहीं होगी तो भाजपा सरकार आएगी तब जाच कराओंगा लेकिन केंद सरकार का पैसा जिसने भी खाया है उसको छोड़ूंगा नहीं इस पर मंत्री ने सदन में आशुवासन दिया कि मैं इस मामले की जाच कराओंगा जागरुक टिवी की रानी वाड़ा से विद्धाय मदन माईश्वेरी की रिपोर्ट